हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Study Alert पे। सीईटी के सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। और जिन विद्यार्थियों की चार और पाँच फरवरी को सीईटी ट्वेल्थ लेवल की एग्जाम है उन सभी को अग्रिम शुभकामनाएँ। तो एक बार फिर से हम आपके बीच में क्लास लेकर आ चुके हैं इंपॉर्टेंट। आप सभी को पता है हम आपको सीईटी की जो क्लास है वो डेली इंपॉर्टेंट क्लास प्रोवाइड करवाते हैं। तो एक बार फिर से हम आपके बीच में क्लास लेकर आए हैं और ये क्लास है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसे के जो ऐसे क्वेश्चन है ये आपके चार और पाँच तारीख को एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो सारे के सारे क्वेश्चन आपको देखने हैं और इस क्लास में आपके पचास क्वेश्चन है। तो अंत में आपको कमेंट करके बताना है कि आपके पचास में से कितने क्वेश्चन सही हुए। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो या फिर आपने अभी तक Study Alert को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि Study Alert पे आपको सीईटी के सभी सब्जेक्ट की क्लास, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जो मॉडल पेपर है वो आपको डेली प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो मेरा आप सभी से निवेदन है कि सब्सक्राइब कर देना। आप सब्सक्राइब नहीं करते हो सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना, ठीक है। अगर आपको पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आप Whatsapp Group को ज्वाइन कर लेना, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखी है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए हमारी इस क्लास का, और आपको कमेंट करके भी बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, ठीक है, पचास में से। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए हमारा कि वर्ष 2017 का साहित्य अकादमी दिल्ली का राजस्थानी का पुरस्कार किसे मिला है, हमें ये बताना है। वर्ष दो हज़ार जो सत्रह का जो साहित्य अकादमी का जो पुरस्कार है वो किसे मिला है, हमें ये बताना है क्वेश्चन नंबर में, ठीक है। इसमें हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। एक तो हमारा यहाँ पे दिया गया है बी एल व्यास, एक हमारा दिया गया है अंबिका दत्त, एक हमारा यहाँ पे दिया गया है हेतु, एक है नीरज डालिया। तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा, इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी नीरज डालिया को दिया गया है। उसके बाद आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि वनस्थली विद्यापीठ की स्थापना निम्न में से किस वर्ष में हुई, बताओ भाई। वनस्थली विद्यापीठ की स्थापना निम्न में से किस वर्ष हुई, उन्नीस सौ चौंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ छत्तीस या फिर सैंतीस। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ पैंतीस में हुई, ठीक है। कब हुई, उन्नीस सौ पैंतीस के अंदर हुई। अगला देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान मानवाधिकार आयोग की पह-, की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? राजस्थान मानवाधिकार आयोग की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? कांता कुमारी भटनागर या फिर प्रभा ठाकुर या फिर नरेंद्र कुंवर या फिर उषा मीणा। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक राइट हो जाएगा, ए, यानी कांता कुमारी भटनागर, ठीक है, ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। उसके बाद देखिए आपका अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान की प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन थी? पॉलिटिकल से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राजस्थान की प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन थी? मीनाक्षी हुज्जा, कुशाल सिंह, ओत्तमिया बोदनिया या फिर अमरजीत कौर। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट हो जाएगा, यानी कुशाल सिंह थी, ठीक है। अगला देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हेला ख्याल दंगल राजस्थान के किस जिले में प्रसिद्ध है? बताओ भाई, हेला ख्याल दंगल राजस्थान के किस जिले में प्रसिद्ध है? दौसा में है, जयपुर में है, बीकानेर में है या फिर पाली में है? तो ये आपका कहाँ पे हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ए हो जाएगा, यानी दौसा में है, ठीक है।
अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हाँ अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि पिछवाई कला संबंधित है मीराबाई से, राम सीता से, महादेव से या फिर श्री कृष्ण से। तो पिछवाई कला है ये आपकी कहाँ से संबंधित है? ये आपकी हो जाएगी श्री कृष्ण से संबंधित। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिए कि 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम घनत्व वाले जिले हैं, बताओ भाई। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम घनत्व वाले जिले बाड़मेर बीकानेर, जैसलमेर बाड़मेर, जैसलमेर बीकानेर या फिर जैसलमेर चूरू। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जैसलमेर और बीकानेर हो जाएंगे। उसके बाद आपका अगला नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान का प्रथम पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया था, बताओ भाई कहां पर किया गया था? अमर सागर जैसलमेर, बीठड़ी जोधपुर, देवगढ़ प्रतापगढ़, मोहनगढ़ जैसलमेर। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, यानी अमर सागर जैसलमेर के अंदर स्थापित किया गया था। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बाली आभूषण पहना जाता है, बताओ भाई ये आपका इंपॉर्टेंट है, स्टार लगाने वाला क्वेश्चन है कि बाली आभूषण है वो कहां पर पहना जाता है, बताओ। कमर में, नाक में, कान में या फिर कलाई में। तो बाली आभूषण आपका कहां पर पहना जाएगा? ये आपका हो जाएगा कान में, ठीक है, कान में। और मेरी बात ध्यान से सुन लीजिए, अगर आपने अभी तक भी WhatsApp Group को ज्वाइन नहीं करके तो WhatsApp Group को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपकी डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है, ठीक है। वहां पे आपको इंपॉर्टेंट पीडीएफ नोट्स है वो वहां पे आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो सभी से निवेदन है कि प्लीज आप सभी ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अगला देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि महाराणा प्रताप का पहली बार राज तिलक कहाँ पर हुआ था? और सब्सक्राइब नहीं करके तो सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर है कि साठ है कि महाराणा प्रताप का पहली बार राज तिलक कहां पर हुआ था? चावंड, गोगुंदा, उदयपुर या फिर कुंभलगढ़। तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? इसमें आपका बी ऑप्शन हो जाएगा, यानी गोगुंदा के अंदर हुआ। कहां पर हुआ? गोगुंदा के अंदर हुआ, ठीक है, ध्यान में रख लेना। उसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है कि उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे रतन सिंह ने अपने दरबार से निकाल दिया था तब तथा बाद में वह अलाउद्दीन खिलजी की शरण में चला गया। तो एक तो है सुंदरलाल, एक है मदनलाल, एक है रघुजी, तो एक है चेतन राघव। तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी चेतन राघव हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान में भोमट क्षेत्र संबंधित है, बताओ भाई कहाँ से संबंधित है? भोमट क्षेत्र इंपॉर्टेंट है, उदयपुर से है, बांसवाड़ा से है, भीलवाड़ा से है या फिर अलवर से है भोमट क्षेत्र। तो ये आपका कहाँ से हो जाएगा? तो आप बोलोगे सर जी ये तो हमारा हो जाएगा उदयपुर से। कहाँ से? उदयपुर से संबंधित है। अगला देखो, ये ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन है कि प्रथम राजस्थानी फिल्म का क्या नाम था? बताओ भाई प्रथम राजस्थानी फिल्म का नाम बताओ। निजरानो था, बाबा सारी लाडली, बाई चली सासरिये या फिर म्हारी प्यारी चढ़ना। तो इसमें आपकी राजस्थान की जो प्रथम फिल्म थी उसका क्या नाम था? बाबा श्री लाडली, ठीक है। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, यानी राजस्थान की प्रथम फिल्म का नाम बाबा श्री लाडली था। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि जयपुर के मुख्यमंत्री के रूप में सर्वाधिक बार शपथ किसने ली है? बताओ भाई, राजस्थान के, सॉरी जयपुर नहीं, यहाँ पर राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में सर्वाधिक शपथ, सर्वाधिक बार शपथ किसने ली है? मोहनलाल सुखाड़िया और हरिदेव जोशी ने, हरिदेव जोशी एवं भैरोसिंह शेखावत ने, भैरोसिंह शेखावत एवं हीरालाल देवपुरिया ने, या फिर शिवचरण माथुर एवं हरिला, हरिदेव जोशी। तो सर्वाधिक शपथ किसने ली है? तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, यानी हरिदेव जोशी एवं भैरोसिंह शेखावत ने, ध्यान में रख लेना, ठीक है। जो हरिदेव जोशी और भैरोसिंह शेखावत है उन्होंने सबसे अधिक बार राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि डेगाना क्षेत्र राजस्थान में किस खनिज के लिए जाना जाता है? ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, डेगाना। मैग्नीज के लिए, कोयला के लिए, टंगस्टन के लिए या फिर लोहे अस्य के लिए। तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, यानी टंगस्टन के लिए जाना जाता है, ठीक है। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? भोगीलाल पांड्या को, गोकुल भाई भट्ट को, जानकी लाल को या फिर दामोदर व्यास को। तो राजस्थान के गांधी के रूप में आपको पता है गोकुल भाई भट्ट को जाना जाता है, ठीक है, गोकुल भाई भट्ट को। और वागड़ के गांधी के रूप में आपको पता है भोगीलाल पांड्या को जाना जाता है और राजस्थान के गांधी के रूप में गोकुल भाई भट्ट को जाना जाता है। यहाँ पे आपका बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। और अगर यहाँ पे आपको वागड़ के गांधी के रूप में पूछते तब आपको भोगीलाल पांड्या बताना है। अगला देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान का एकमात्र पक्षी चिकित्सालय कहाँ पर है? बताओ भाई, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है कि राजस्थान का एकमात्र पक्षी चिकित्सालय कहाँ पर है? जयपुर, अजमेर, कोटा, जोधपुर। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, यानी जयपुर के अंदर है, राजधानी जयपुर के अंदर जो पक्षी चिकित्सालय है वो है। अगला देखिए, अगला आपका क्वेश्चन है कि लाग बाग क्या है? चिड़िया का नाम है, किसानों पर आरोपित कर है, तोप का नाम है या फिर मानसीय के हाथी का नाम है। तो लाग बाग है वो क्या है? वो है किसानों पर आयोजित कर के नाम है, ठीक है। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान अपने वर्तमान स्वरूप में आया था किस वर्ष में? उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ अट्ठावन में या फिर उन्नीस सौ उनसठ में। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? ए राइट हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ उनसठ में आया, सॉरी उन्नीस सौ छप्पन में आया। कब आया? उन्नीस सौ छप्पन में। और अजमेर का अगर आपको विलय पूछ ले तब भी आपको क्या बताना है? उन्नीस सौ छप्पन। अगला देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि शब्द राजस्थान का पहली बार प्रयोग निम्न में से किस इतिहासकार द्वारा किया गया? एकदम इजी सा क्वेश्चन है, एकदम क्या है, इजी सा क्वेश्चन है कि राजस्थान शब्द का पहली बार प्रयोग निम्न में से किस इतिहासकार द्वारा किया गया? टोड के द्वारा, जी एन शर्मा के द्वारा या फिर जी सी पांडे के द्वारा या फिर सतीश चंद्र के द्वारा। तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, यानी टोड के द्वारा, ठीक है।
टोड के द्वारा किया गया। अगला देखिए, यानी कर्नल जेम्स टोड के द्वारा राजस्थान शब्द का प्रयोग किया गया। अगला देखिए, अगला आपका क्वेश्चन है कि कालीबंगा जो एक ऐतिहासिक स्थान है वह राजस्थान के किस जिले में स्थित है? बीकानेर, गंगानगर, बाड़मेर, हनुमानगढ़। तो इसमें आपका हो जाएगा हनुमानगढ़, ठीक है। कालीबंगा कहाँ पे आपकी? हनुमानगढ़ के अंदर है, ठीक है। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि ताम्र संस्कृति के चिन्ह किस जिले में उपलब्ध है? जयपुर, सॉरी उदयपुर, कोटा, बूंदी, अलवर। तो ताम्र संस्कृति के जो चिन्ह है वो आपको बताना है कहाँ पर है। तो ये आपके कहाँ पर हो जाएंगे? ये आपके हो जाएंगे उदयपुर के अंदर। कहाँ पर हो जाएंगे? अरे गुरुजी उदयपुर के अंदर हो जाएंगे। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि सिरवी जाति खेती से जुड़ी है, ये अधिकांशतः किस जिले में पाई जाती है? बताओ भाई, सिरवी जाति अधिकांशतः किस जो खेती से जुड़ी हुई है ये अधिकांशतः किस जिले में पाई जाती है? कोटा, जयपुर, जोधपुर, भरतपुर। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जोधपुर जिले में पाई जाती है। अगला देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मेवाड़ के सिसोदिया को निम्न में से माना जाता है। तो इसमें एक तो है सूर्यवंशी, एक है चंद्रवंशी, एक है अग्रवंशी, एक है नागवंशी। तो इसमें आपका हो जाएगा सूर्यवंशी माना जाता है। अगला देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान की पहली औपचारिक व्यापक व्याप व्याकर व्याकरण लिखी गई निम्न के द्वारा, किसके द्वारा, किसके द्वारा लिखी गई? तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, यानी हेमचंद्र सूरी के द्वारा। अगला देखिए, अगला आपका क्वेश्चन है कि संगीत के जयपुर घराने के प्रसिद्ध संगीतकार कौन जाने जाते हैं? तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी जसराज जाने जाते हैं। अगला देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान की फड़ चित्रकारी चित्रकला के किस स्कूल से जुड़ी है? तो ये आपकी कहाँ से हो जाएगी? जयपुर, कोटा, मेवाड़, बीकानेर, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और ये आपकी हो जाएगी ऑप्शन नंबर सी, यानी मेवाड़ से। अगला देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि का, कालबेलिया नृत्य राजस्थान के किस जिले में है? बताइए भाई, कालबेलिया नृत्य राजस्थान के किस जिले से संबंधित है? जोधपुर, उदयपुर, अलवर, जैसलमेर। तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी जोधपुर से है, ठीक है। किससे संबंधित है? तो आप बोलोगे सर जी ये तो एक सेकेंड, जोधपुर से संबंधित है, ठीक है। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बगरू की छपाई राजस्थान के किस हिस्से से है? जयपुर, भरतपुर, झालावाड़, नागौर। तो बगरू की छपाई है ये राजस्थान के किस हिस्से से है? तो ये आपकी हो जाएगी जयपुर से, ठीक है। किससे हो जाएगी? जयपुर से हो जाएगी। अगला देखो, अगला आपका क्वेश्चन है कि बाला किला कहाँ स्थित है? ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्टार लगाना चाहो लगा लेना कि बाला किला कहाँ पर है। तो बाला किला आपका कहाँ पर हो जाएगा? हाँ, अलवर के अंदर हो जाएगा, ठीक है। कहाँ पर हो जाएगा बाला किला? अलवर के अंदर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान के में सबसे लंबे समय तक किसने मुख्यमंत्री पद पर कार्य किया है? तो सबसे लंबे समय तक आपको पता है मोहनलाल सुखाड़िया ने किया है, ठीक है। अगला देखो, अगला आपका क्वेश्चन है कि दौलत राम सारण को राजस्थान में संबोधित किया जाता है यह कहकर। तो दौलत राम सारण को राजस्थान में आपको पता है किसानों का मसीहा कहकर संबोधित किया जाता है। अगला देखो, अगला आपका क्वेश्चन है कि राजस्थान विकास पार्टी की स्थापना की गई थी।
तो इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी बूटा सिंह के द्वारा राजस्थान में विकास पार्टी की स्थापना की गई। उसके बाद देखिए अगला आपका क्वेश्चन है कि चौदहवीं राजस्थान विधानसभा के सभापति कौन है? तो चौदहवीं के आपके कौन हो जाएंगे? तो इसमें आपके हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी, यानी कैलाश मेघवाल है। अगला देखो, अगला आपका क्वेश्चन है कि राजस्थान में वर्षा का समय कितनी बार होता है? तो राजस्थान में वर्षा का समय आपको पता है कितनी बार होता है? दो बार होता है, ठीक है, दो बार। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य की सीमा भारत के कितने राज्यों की सीमाओं से स्पर्श करती है? तो राजस्थान की सीमा आपको पता है भारत के कितने राज्यों को स्पर्श करती है? तो ये हो जाएंगी आपकी पांच, ठीक है, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, पंजाब। सबसे ज्यादा आपको पता है मध्य प्रदेश के साथ लगती है और सबसे कम आपको पता है पंजाब के साथ लगती है। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला देखो, अगला आपका क्वेश्चन है कि राज्य के कितने जिलों की सीमाएं पाकिस्तान की सीमा से स्पर्श करती है? पाकिस्तानी सीमा से स्पर्श करती है। तो इसमें आपका हो जाएगा सी, यानी राज्य के चार, ठीक है, कितने राज्य के चार जिले, ठीक है, आपको पता है गंगानगर, बीकानेर, बाड़मेर और जैसलमेर। अगला देखो, अगला आपका क्वेश्चन है कि राजस्थान का निम्नत अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला कौन सा है? बताओ भाई, बीकानेर, बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर, बताओ कौन सा है? हाँ, बीकानेर, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। यहाँ पे आपका हो जाएगा बीकानेर। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला राज्य कौन सा है? सीमा वाला जिला बताना है कौन सा है। राजस्थान राज्य का सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला आपको पता है, देखो इसमें आपको पता है अजमेर तो वैसे भी नहीं होगा, जोधपुर वैसे भी नहीं होगा, और इसमें आपका जैसलमेर होगा, ठीक है, जैसलमेर सर्वाधिक है, ठीक है, सबसे ज्यादा सीमा जैसलमेर की है। अगला क्वेश्चन देखियो, अगला आपका क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य की सबसे अधिक सीमा किस पड़ोसी राज्य से सटी है या फिर लगी है? तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? इसमें आपका हो जाएगा बी, यानी मध्य प्रदेश। मैंने आपको बताया था मध्य प्रदेश के साथ सबसे ज्यादा है और पंजाब के साथ आपको बताना है सबसे कम है। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य की स्थलीय सीमा की कुल लंबाई कितनी है? तो राजस्थान राज्य की स्थलीय सीमा की कुल लंबाई आपको बतानी है एक हज़ार सत्तर, आठ सौ छब्बीस, गुण चार सौ बीस या फिर गुण सौ बीस। तो इसमें आपका हो जाएगा डी, यानी गुणसठ सौ बीस हो जाएगी, ठीक है। अड़तालीस सौ पचास तो आपको पता है कितन किसकी है, अंतर्राज्यीय है। एक हज़ार सत्तर आपको पता है अंतर्राष्ट्रीय है। तो टोटल कितनी हो जाएगी? टोटल मुझे तो नहीं आता है, मेरे अकॉर्डिंग तो एक हज़ार है, सॉरी उनसठ सौ बीस होगी, ठीक है, आप अपने हिसाब से गणित में देख लेना, ठीक है, एक हज़ार सॉरी उनसठ सौ बीस होगी, ठीक है, एक हज़ार सत्तर आपकी अंतर्राष्ट्रीय है और अंतर्राज्यीय अड़तालीस सौ पचास है। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान का समवर्ती राज्य कौन सा है? तो राजस्थान का समवर्ती राज्य कौन सा हो जाएगा? तो ये आपका हो जाएगा डी, यानी ये सभी, हरियाणा भी है, मध्य प्रदेश भी है और उत्तर प्रदेश भी है। अगला देखो, अगला है कि राजस्थान की पाकिस्तान से लगी सीमा की लंबाई कितनी है? तो ये आपकी हो जाएगी एक हज़ार सत्तर, कितनी है? एक हज़ार सत्तर हो जाएगी। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान की सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा किस देश, किस राज्य से लगती है? बताओ, सर्व सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा किस राज्य से लगती है? तो सबसे छोटी, सबसे कम पूछिए हरियाणा, मध्य प्रदेश, पंजाब, उड़ीसा। तो मैंने बताया था सबसे कम आपकी किसके साथ हो जाएगी? पंजाब के साथ हो जाएगी, ठीक है। सबसे कम आपकी पंजाब के साथ हो जाएगी और सबसे ज्यादा आपकी मध्य प्रदेश के साथ हो जाएगी, ये भी ध्यान में रख लेना। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान का झामर कोटड़ा क्षेत्र किस खनिज का समृद्ध स्रोत है? तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? इसमें आपका हो जाएगा ए, यानी फॉस्फेट पत्थर का हो जाएगा। अगला देखो, अगला है कि राजस्थान के में तांबे के विशाल भंडार कहाँ स्थित है? तो राजस्थान में तांबे के जो विशाल भंडार है वो आपके खेतड़ी के अंदर है। खेतड़ी कहाँ पे आपका? झू झुनू, ठीक है, झुंझुनू के अंदर है। अगला देखो, अगला आपका नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राजस्थान में विस्तृत रूप से कौन सा खनिज सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? बताओ भाई, राजस्थान में कौन सा खनिज सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? मैंगनीज, क्रोमोनाइट, सॉरी क्रोमाइट, अभ्रक, सीसा। तो इसमें आपका हो जाएगा सी, यानी अभ्रक। कौन सा है? अभ्रक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला आपका क्वेश्चन है कि राजस्थान के किस जिले में जरगा पर्वत स्थित है? अरे जरगा पर्वत, अरे जरगा पर्वत कहाँ पे है? अरे गुरुजी उदयपुर के अंदर है। कहाँ पर है? उदयपुर के अंदर आपका जरगा पर्वत स्थित है। अगला देखो, अगला है कि राजस्थान के किस क्षेत्र में कछारी मुद्रा का बहुतायत मात्रा में पाया जाता है? पूर्वी क्षेत्र, पश्चिमी क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र या फिर दक्षिणी क्षेत्र? तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? इसमें आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, यानी पूर्वी क्षेत्र, ठीक है, पूर्वी क्षेत्र। अगला क्वेश्चन देखो, अगला और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में पाई जाने वाली मिट्टियों में कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ मानी जाती है? बताओ भाई, राजस्थान में पाई जाने वाली मिट्टियों में से कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ मानी जाती है? लाल मिट्टी, रेतीली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या फिर लेटराइट मिट्टी है? तो इसमें आपका हो जाएगा सी, यानी जलोढ़, जलोढ़ मिट्टी। कौन सी? जलोढ़ मिट्टी हो जाएगी इसमें आपकी, ठीक है। और यहाँ पे हमने लगभग पचास क्वेश्चन देख लिए हैं। कितने क्वेश्चन देख लिए? लगभग हमने ज्योग्राफी, पॉलिटिकल एंड हिस्ट्री यानी इतिहास, कला, संस्कृति और भूगोल और राजनीति यानी पॉलिटिकल, ठीक है, और हिस्ट्री, कल्चर, ज्योग्राफी, इन सभी के हमने पचास क्वेश्चन देख लिए हैं। तो कमेंट करके बताना कि आपके पचास में से कितने क्वेश्चन सही हुए। चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना, क्योंकि Study Alert पे आपको सभी सब्जेक्ट की क्लास प्रोवाइड करवाई जाएगी, ठीक है। जैसे आपकी मैथ्स हो गई, रीजनिंग हो गई, कंप्यूटर हो गया, साइंस हो गई, इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, Rajasthan GK हो गया, इंडिया जीके हो गया, करंट अफेयर हो गया, सभी के सभी क्लास आपको देखने को मिलेगी। सब्सक्राइब कर देना और अभी आपको कमेंट करके बताना है कि आपको क्लास कैसी लगी, ठीक है, कमेंट करके जरूर बताना। और आपने अभी तक अगर Whatsapp Group को ज्वाइन नहीं कर रखा है तो Whatsapp Group को आप ज्वाइन कर लेना, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखी है, वहाँ पर आपको नोट्स, ठीक है, नोट्स से और आपकी जो पीडीएफ है वो आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो सभी के सभी विद्यार्थी एक साथ ज्वाइन कर लेना, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। आप चैनल के साथ बने रहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब Study Alert, धन्यवाद, thank you, बने रहिए चैनल के साथ।